कब से आप इस साधना में हैं कि छोटों से कहां से आप बंगाल से ही हैं बंगाल से थे साथ साल की उमर से आप आ गए थे परिवार अपने जगह में है तो अभी आप इस ताही रूप से कहां रहते हैं कामक्या गोहाटी मा की साधना करते हैं भॉले बाबा भॉले बाबा नाम क्या आपका कैसा लग रहा है आपको इस लाइन में इस छेत्र में गरस्त को छोड़ करके संती है क्या मैसूस होता है कभी ध्यान भी करते है उपर का भी कभी ऐसास होता है अच्छा लग रहा है परिवार के लोग आते हैं कभी मिलने आते हैं अच्छा आप यहीं रह गए परिवार में आपके साथ और भी लोग रहते हैं आपके साथ कि आप अखेले रहते हैं बहुत सारे लोग रहते हैं पचास जन एक साथ रहते हैं सब कुम में लगए हैं आप यह खेले आए हैं क्या और भी कोई हैं यहां चार और हैं कितनी वार आगए हैं आप यहां पर उन्नीस साल कुम में भी गए हैं चार कुम्ब हो गया मा की साथना करने के बाद आप बाबा की साथना कर रहे हैं मा की साथना कर रहे हैं मा की साथना में बाबा आ गया बाबा आ गया कभी मैसूस होता है मैसूस होता है कभी है होता है कोई यसी घटना बताएंगे कोई यसी घटना सपने में आते हैं कभी किसी भक्त का तकलीफ देख करके वह अच्छा हो जाता है ऐसा कुछ हुआ है कौन करता है मा करती है बाबा करता है मा करते हैं मा बाबा दोनों करते हैं तो अभी आप बाबा का ध्यान कर रहे हैं तो मा को भूल कर रहे हैं मा को भी साथ में रखे कर रहे हैं मा को साथ में रखे कर रहे हैं यह हैं कामख्या जी की साधिका जो अब भोले बाबा की साधिका हैं पश्चिम मंगाल से साथ वर्स की उमर से इन्होंने यह राभ पकड़ ली आपके परिवार में कोई था पहले इस लाइन में साधना के लाइन में अभी भी है वो आपको ले गए या आप खुछ चले गए अकेला चले गए क्या वह था ऐसा साथ वर्स की उमर में ऐसा क्या हुआ कि आपने घर छोड़ दिया मन में ऐसा हो गया घर छोड़ दिया अब अच्छा लग रहा है सांती लग रही है एक वार फिर से अपना नाम बताईए आपका नाम आपका नाम अभी का आपके गुरू का नाम नाम रैंजित आनन्दुगिरी जी की ये सिश्या है उनका आप शिश्या है और बोल रहे हैं कि अब हमको बहुत सुकुन मिल रहा है बहुत अच्छा लग रहा है जीवन के उस गरस्त को छोड़ करके सादू आस्रम अच्छा लग रहा है भगवान के साथ साक्षातकार हो रहा है और उनकी करपा मिल रही है तो वीवर्स हमारे जो देखने वाले हैं जो देखेंगे उनको भी जरा आशिरवाद दे दीजिए उनको आशिरवाद दे दीजिए ये जै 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 बिलकुल विवर्स बहुत बहुत आभार नमस्कार बहुत बहुत आभार